क्या आरएसएस और भाजपा के बीच सब कुछ ठीक चल रहा है? यह सवाल पूछना पड़ेगा, क्योंकि भाजपा के दो बड़े नेताओं नितिन गडकरी प्लस राजनाथ सिंह जी का गांधी नेहरू को याद करने का आखिर मतलब क्या बन जाता है? ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? देखो, इनके विरोध से ही संघ और भाजपा की राजनीति का बेस बना है, आधार बना हुआ है। आज भी देश की लगभग हर समस्या के लिए भाजपा के नेता इन दोनों को न केवल दोषी ठहराते हैं, बल्कि इनके भटके हुए लोग, यानी जो कि हमारे अपने खुद के साथी हैं, वो खुलेआम मंचों से कैमरों पर गाली गलौच भी करने लगते हैं। अब ऐसे पूरे माहौल में नेहरू और गांधी को सकारात्मक रूप से याद करना निश्चित ही दाल में कुछ काला है, कुछ तो गड़बड़ है दया, आश्चर्यजनक है। जम्मू कश्मीर में देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि 1962 के चीन युद्ध के दौरान नेहरू की नीयत पर कोई शक नहीं किया जा सकता, जबकि आज तक भाजपा नेहरू की नीयत पर शक करती आ रही है। उसको सच साबित करने के लिए नेहरू के कश्मीरी पंडित परिवार को मुस्लिम बना देते हैं। व्हाट्सएप पे तमाम फॉरवर्ड आपने देखे होंगे। राजनाथ जी का कहना कि मैं एक पार्टी विशेष से आता हूं, मतलब जो कि नेहरू की घोर आलोचना करते हैं, मगर नेहरू की आलोचना मैं नहीं करूंगा, यह कह देना ही बहुत कुछ राजनीतिक अर्थ दे देता है दोस्त। नितिन गडकरी की बात मैं कर लेता हूं। उन्होंने कहा कि गांधी की तारीफ की, उन्होंने उनकी राजनीतिक सामाजिक दृष्टि की बात की और यह भी कहा कि अब वो राजनीति नहीं रह गई है, इसलिए इसे छोड़ने का वो मन बना रहे हैं। तो वह राजनीति नहीं रह गई है, मतलब गांधी की राजनीति को वो एक आदर्श मानते थे, उसी गांधी को जिसके हत्यारे को भाजपा की सांसद हीरो मानती हैं। और कुछ समर्थक तो गांधी का नाम लेते ही, मतलब समझो भाई साहब कि उनका चेहरा कुछ ऐसा बन जाता है जैसे कि रात में ढेर सारी मिर्च खा ली हो और सुबह उठ करके याद आया कि यार क्यों खा ली, उस तरह की, उस टाइप की शक्ल बना लेते हैं। सवाल तो बनता है दोस्त, सवाल तो बनता है कि संघ के खास माने जाने वाले इन दोनों नेताओं का क्या नागपुर से कोई इशारा मिल चुका है? क्या उस स्ट्रेटेजी पे काम कर रहे हैं? अभी संघ ने भी महंगाई पर चिंता व्यक्त की थी। महंगाई एक बहुत बड़ा सवाल बन चुकी है। आटे छाछ जैसी चीजों पर पहली बार जीएसटी देना पड़ेगा दोस्त। इसके लगाने के व्यापक प्रतिक्रियाएं हो रही हैं। अगर संघ इस बात से चिंतित है और इसीलिए राजनाथ और गडकरी बोल रहे हैं, तो फिर अभी और कुछ चीजें जल्दी सामने आने वाली हैं। सरकार, पार्टी और संघ के अंदर से असंतोष बहुत समय तक चल रहा है। पहले चीजें दब जाती थी, अब चीजें बाहर निकल के आ रही हैं। समझे मुन्ना? नितिन गडकरी ने कहा कि राजनीति के स्तर से देख करके उनको चिंता हो रही है। आज की राजनीति पूरी तरह से सत्ता केंद्रित है। यह गंभीर राजनीतिक और सामाजिक समस्या है दोस्तों। अगर इसको मैं एग्जाम्पल के थ्रू अगर आपको समझाऊं, जैसे मैं एग्जाम्पल MAMTA BANERJEE का लेता हूं, इस मामले को और ज्यादा दिलचस्प और रिलेटेबल आप बना पाएंगे और उसे मिस मत करना। राजनीतिक और सामाजिक समस्या से मुझे याद आया कि आपको ना किताब पढ़नी चाहिए। ये अगर आप नहीं पढ़ सकते हैं तो KUKUFM पर एक ऑडियो बुक मैं रिकमेंड करूंगा, 21 लेसन्स फ्रॉम 21 सेंचुरी। इसको जाके आप सुन सकते हो अगर पढ़ नहीं सकते हो।
इसे आपको जरूर सुनना चाहिए। इसमें आपको तकनीकी, राजनीतिक और सामाजिक और अस्तित्व की संबंधित इश्यूज को कैसे सुलझाया जाए उसको बहुत बेहतर तरीके से समझाया गया है, जिससे मेरे थॉट्स में और ज्यादा क्लैरिटी आ गई है। KUKUFM पर 4000 से भी ज्यादा ऑडियो शोज हैं, वो भी आपके रीजनल लैंग्वेजेस में। एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। वैसे तो इनकी एनुअल मेंबरशिप फीस 399 है एंड थैंकफुली KUKUFM ने इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है, तो आपको 50% का डिस्काउंट यानी कि 399 की जगह आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए देने पड़ेंगे। कूपन कोड है I N I N fifty use करेंगे, एक सौ निन्यानवे आपको मेंबरशिप मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में पहले कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। और ये 50% का जो ऑफर है पहले 250 यूजर के लिए है, जल्दी जाइए ऑफर को अवेल कर लीजिए। बात यह है कि दोस्त भाई सत्ता मिले और अपने खास पर किसी तरह की आंच ना आए, इस तरह की राजनीति है और यही चलती आ रही है, बस पूछिएगा मत। इन दिनों चर्चा बहुत तेज है कि क्या ममता बनर्जी और भारतीय जन-, भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व के बीच में क्या कोई समझौता हो गया है, कोई सीक्रेट डील हो चुकी है। इस डील को कराने में अंदर खाने पीएम के चहेते कॉरपोरेट गौतम अडानी की भूमिका बताई जा रही है। अच्छा, सिर्फ कह देने मात्र से नहीं बल्कि बकायदा कुछ पॉइंट्स को जोड़ करके कहानी बताई जा रही है। अब ये बात कैसे सामने आती है कि ममता बनर्जी ने न केवल राष्ट्रपति के चुनाव में बहुत ही ठंडा रुख अपना प्रदर्शित किया है, बल्कि उपराष्ट्रपति के चुनाव में विपक्ष के उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा का समर्थन ना करने की घोषणा करके इस अंदेशा को और ज्यादा बल दे दिया है कि अंदर खाने उनकी भाजपा से सेटिंग हो रखी है, कोई डील हो चुकी है। अब इसके समर्थन में एक पॉइंट दिया जा रहा है, इसके लिए यह कहा जा रहा है कि दार्जिलिंग की उस मीटिंग का उदाहरण देख लीजिए जिसमें तत्कालीन राज्यपाल जगदीप dhankhar, असम के मुख्यमंत्री हेमंत विश्व शर्मा और ममता बनर्जी खुद शामिल हुई थी। इसके बाद से ही ममता का तेवर काफी बदला हुआ दिखाई दे रहा है। ममता बनर्जी बोलती कि ये सामान्य सी मीटिंग थी भाई। राजनीतिक हलकों में यह भी कहा जा रहा है कि पिछले 6-7 महीने में जिस तरह से ममता सरकार ने प्रधानमंत्री के चहेते कॉरपोरेट गौतम अडानी के पक्ष में फैसले किए हैं और बंगाल में उन्हें तमाम सहूलियतें दी हैं, कहीं ना कहीं ममता की भाजपा से डील का श्रेय अडानी को दिया जा रहा है। शारदा घोटाला, कोयला घोटाला, तस्करी घोटाला, शिक्षा घोटाले से बुरी तरह ममता बनर्जी घिरी हुई हैं और इन सभी मामलों में जांच एडवांस स्टेज पर पहुंच चुकी है और पार्टी नेताओं सहित ममता के भतीजे अभिषेक बनर्जी और उनकी पत्नी ईडी के रडार पर है। तो कुछ समझ में आ रहा है दोस्तों, ममता और अडानी के बीच जो रिश्ता जो पनपा है ना, एक नजर डालूं तथ्यात्मक वाली। अडानी ग्रुप के प्रमुख गौतम अडानी ने कुछ दिन पहले पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मुलाकात की थी। उसके बाद बंगाल में ग्लोबल बिजनेस समिट में शिरकत कर बंगाल में दस हजार करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट करने का ऐलान कर देते हैं। और जून से पहले हफ्ते में ममता बनर्जी की कैबिनेट बैठक में सिलिकॉन वैली में अडानी एंटरप्राइज को निन्यानवे साल के लिए जमीन को लीज पर देने का प्रस्ताव पर मोहर लगा दी गई है। यहां हाइपर स्केल डेटा सेंटर बनाया जाएगा। डेटा सेंटर कुल 51.75 एकड़ जमीन पर बनाया जाएगा और राज्य के उद्योग मंत्री पार्थ चटर्जी जिन्हें ईडी ने शिक्षा घोटाले में उनकी करीबी अर्पिता के पास से 20 करोड़ की नकदी मिलने के बाद गिरफ्तार कर लिया है। आपने इस मामले पर कुछ नोटिस किया? आ, आ, देखो अब नोटिस करना, इस मामले पर पश्चिम बंगाल सरकार में नंबर दो की हैसियत की मंत्री पार्था चटर्जी पूरी तरह से अलग थलग दिखाई दे रहे हैं, जबकि ममता बनर्जी को सामने आकर खेलना चाहिए था, लड़ना चाहिए था। ममता बनर्जी ने दो टूक में अंदाज में कहा कि अगर उन्होंने गलत किया है तो उनको सजा मिलनी चाहिए। इससे पहले ममता बनर्जी के कई मंत्री इस किस्म के विवादों में फंसे हैं, हिरासत में गए हैं, गिरफ्तारी हुई है, मीडिया में बातें हुई हैं, लगातार इस पर डिबेट चली है, लेकिन ममता ने कभी उनका साथ नहीं छोड़ा। ये तो मुझे दिखाई दे रहा था। कुछ समय पहले सीबीआई ने उनके मंत्रियों को हिरासत में लिया था, तब वो सीबीआई कार्यालय पहुंच गई थी। कहा याद है आपको? तस्वीर देख लीजिए, याददाश्त ठीक हो जाएगी। और कई घंटे वहां बैठी रहती हैं। उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने सड़कों पर प्रदर्शन किया, जाम लगा दिया, सरकार की नाक में दम कर दिया। लेकिन इस बार ऐसा कुछ देखने को मिला नहीं मिला। अब तो मुझे स्मृति ईरानी के लिए भी भाजपा ऐसा नहीं कर रही, वो अलग चीज है। पार्थ चटर्जी को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया। तृणमूल कांग्रेस ने इस गिरफ्तारी पर कोई सवाल नहीं उठाया। सवाल आपने नहीं उठाया तो आपके नहीं सवाल उठाने पर एक सवाल उठाया जा रहा है कि ऐसा क्यों हुआ? क्या यह पार्टी के अंदर किसी आंतरिक खींचतान की वजह से हो रहा है या पार्था चटर्जी एक बलि का बकरा बन चुके हैं? अरे खबर तो हमें यह मिली है कि ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी को बचाने के प्रयास के तहत पार्था की बलि दी गई है दोस्त। और बहुत गहरे सूत्रों की बात अगर माने तो पार्था चैटर्जी और उनकी करीबी जो अर्पिता मुखर्जी के बारे में ना केंद्र जांच एजेंसी को सूचना वो पार्टी के कुछ नेताओं की ओर से दी गई थी। देखी चाहिए, छापा मारी, आपको इतना पैसा मिल जाएगा। अर्पिता मुखर्जी के घर में 20 करोड़ से भी ज्यादा का नकदी और जो रकम है वो मिला है। उसकी सूचना जानबूझकर के लीक की गई थी। हालांकि पार्था की गिरफ्तारी से इस बात की कोई गारंटी नहीं हो जाती है कि कोयले की तस्करी या फिर धन शोधन के मामले में अभिषेक और उनकी पत्नी की जान बख्श दी जाएगी, लेकिन इतना तो जरूर है कि पश्चिम बंगाल में कुछ असामान्य सी राजनीति जरूर हो रही है। अभी अभी करवा दी गई है या फिर यह भी राजनीतिक कला है, यह आपको देखना होगा। ममता बनर्जी ने विपक्ष की प्रत्याशी अल्वा के अलावा dhankhar को भी उपराष्ट्रपति के लिए सपोर्ट ना करने का भी ऐलान किया था, लेकिन एक प्रकार से dhankhar का परोक्ष रूप से समर्थन माना जा रहा है। और dhankhar और ममता के बीच आपको पता होगा ये दोनों एक दूसरे काफी एंटी थे। और अब देखो कि ऐसे में dhankhar के साथ ममता की मुलाकात होना और ममता का बदला हुआ रुख डील की बहुत बड़ी कहानी बताता है। डील के तहत बंगाल में किसी सॉफ्ट गवर्नर की नियुक्ति होने की संभावना ज्यादा है, जो उपराष्ट्रपति चुनाव के बाद निश्चित तौर पर की जाएगी, ताकि ममता बनर्जी पर अंकुश लगातार बना रहे। 2024 में फाइटर वाली जो इमेज के साथ ममता बनर्जी बनर्जी जो बाउंस बैक कर सकती थी वो अब नहीं कर पाएंगे। अब शिकंजा कस चुका है। अब आगे देखेंगे कि राजनीति किस ओर करवट लेने जा रही है। अब तक तो सिर्फ एकमात्र दिखाई देती थी, कोई भी अगर नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ खड़ा हो सकता है, फाइटर है कोई है तो ममता बनर्जी है। और आज की स्थिति देख लीजिए तो राजनीति में आप हाईवे पे चलते चलते ना अंडरग्राउंड भी हो जाएंगे, ये भी आपको समझना पड़ेगा। कहने का मतलब सिर्फ यही है कि दोस्तों राजनीति में कुछ भी हो सकता है, ये अब आपको समझ में क्रिस्टल क्लियर तरीके से आ गया होगा। अब इसको और लोगों को समझा दीजिए, इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।